बिस्मिल्लाहिर्राह्मानिर्राहीम आज हम अपने subject introduction to computing के एक और video lecture के साथ हादिर हैं जैसे के आप जानते हैं के nowadays we are working with number systems और हम यह सीख रहे हैं के how can we convert one number system into an other number system that is called interconvergence of number system in previous lectures I have covered how can we convert binary number system into octal, decimal and hexadecimal number system similarly I have also covered octal number system and decimal number systems convergence into other number systems today we are going to discuss how can we convert hexadecimal number system into binary, octal and decimal number systems so let's start if you want to convert hexadecimal number system into binary number system then what you are going to do, assume कीजिये एक हमारे पर पर नमबर है 59 और यह hexadecimal का number है और यह हमारे पर नमबर है और यह hexadecimal का number है और यह हमारे पर नमबर इंट बाइनरी number system तो D किसके equivalent होता है, we know कि D actually 13 के equal है तो D की जगा पर हम 13 replace कर देंगे ताके calculation करने में यह convert करने में हमें आसानी हो अब हर एक digit के नीचे, यानि 9 एक अलग digit माना जाएगा 13 एक complete digit के तोर पर यहाँ पर लिखा गया है आप इसको 1 और 3 अलग-अलग नहीं समझीए 13 is a complete digit और 5 भी एक digit है तो हर digit के नीचे यानि 5 के नीचे, 13 के नीचे और 9 के नीचे आपने लिखना है 1, 2, 4, 8 यह जहन में लखेगा कि जो 1, 2, 4, 8 आप किसी भी digit के नीचे लिखेंगे वो 1 सबसे यानि most right side पर 1 होना चाहिए उसके बाद 2 left side पर, उसके left पर 4, उसके left पर 8 जैसे कि यहाँ screen पर आप देख सकते हैं अगर आपने 1 right side पर रखने के बजाए left side पर रखा यानि 1 और पिर यहाँ 2 रखें, यहाँ पर 4 और पिर यहाँ पर 8 तो यह बिल्कुल गलत हो जाएगा इसलिए, इस इसका ख्याल करना है कि 1, 2, 4, 8 लिखते हुए आप right सही लिखना शुरू करेंगे और यह 1, 2, 4, 8 हम क्यों लिखना है? क्योंकि 1 स्टार्टिंग नमबर है, उसका double 2, 2 का double 4 और 4 का double 8 अब आपने करना यह है, आपने यह देखना है कि यह जो हमारे पास hexadecimal के digits है, like 5, 13 और 9 अब मैं 9 obtain करने के लिए, इसके नीचे लिखे गए numbers यह नि 1, 2, 4, 8 में से किन को add करूँगा, कि जवाब 9 आ जाए तो आप देखने में 8 और 1 को add करने पर जवाब 9 हासी कर सकता हूँ जबके 4 और 2 को मैं add नहीं करूँगा, 8 और 1 को add करने पर, प्लस करने पर जवाब 9 आ रहा है 4 और 2 को प्लस नहीं किया जाएगा, तो जिस number को आप प्लस नहीं कर रहें, उसके नीचे 0 लिखेंगे और जिन numbers को आप प्लस करेंगे, उनके नीचे 1 लिखेंगे, like this तो चुके मैंने 8 और 1 को ही सिर्फ add करके जवाब 9 obtain कर लिया है, तो मैं 8 और 1 के नीचे 1 लिख रहा हूँ और 4 और 2 के नीचे 0, जहाँ पर आप देखें कि मुझे 13 result चाहिए, तो 13 result obtain करने के लिए मैं किन-किन numbers को add करूँगा, 8 को, 4 को और 1 को, यहीं 8 प्लस 4, 12, और 12 प्लस 1, 13, तो मैं जो required result है 13, उसको obtain करने के लिए मुझे 8, 4 और 1 को add करना होगा, प्लस करना होगा, तो इन के नीचे में 1 लिखूँगा, और 2 को चुके मैं add नहीं कर रहा हूँ, प्लस नहीं कर रहा हूँ, इसलिए उसके नीचे 0 आएगा, similarly 5 को obtain करने के लिए हम सिर्फ 4 और 1 को add करेंगे, तो 4 और 1 के नीचे 1 होगा, जबके 8 और 2 के नीचे 0, आप देख सकते हैं कितनी आसानी के साथ हमने hexadecimal नंबर को binary नंबर सिस्टम में convert कर लिया है, 5D9 hexadecimal का binary में 0101, 1101 और 1001 के तोर पे लिखा जाएगा, यह जो most left side पर 0 अगर कोई आ रहा है, अगर आप लिखते हैं, it's okay, नहीं भी लिखते हैं, कोई issue नहीं है, यानि आप अगर यह जो most left side का जो 0 है, इसको अगर लिखते हैं, तब भी सही है, अगर नहीं भी लिखते हैं, तो it's okay, कोई इसका फर्ख नहीं पड़ता, यह बिल्कुसी तरीचा से है, कि अगर आपने 5 लिखा, एक number 5 है, अगर 5 के left side पर अगर आप 0 लगा का number है, और we have to convert this number into binary number system, आपने hexadecimal number को, उसके digits को थोड़े थोड़े gap से लिख दिया है, अब अगेन यहाँ पर alphabets से C और F तो इनके जो equivalent numbers हैं, उनको यहाँ पर replace किया जाएगा, 7 as it is रहेगा C की जगापर, 12 as it is रहेगा और F की जगापर 15 आ जाएगा, अगेन हर digit के नीचे हैं मैं 1 to 4 add लिखना है, अब 15 आप 10 करने के लिए मैं 1 to 4 add में से किन-किन numbers को add करूँगा, या किनी तोर पर सारे numbers को add करना बढ़ेगा, add plus 4 is 12, 12 plus 2 is 14, and 14 plus 1 is equal to 15, तो इन तमाम, चुके digits को मैं add करना हूँ, numbers को add करना हूँ, इस से इन सब के नीचे बना जाएगा, 4 क अप 10 करने के लिए 4 को ही add कि जएगा, plus कि जएगा, बाकि किसी भी number को use नहीं किया जाएगा, तो जो number use नहीं हो रहे हैं, उन के नीचे 0, 4 के नीचे 1, यहां 12 अप 10 करने कि लिए 8 और 4 के नीचे 1 होगा, 2 और 1 के नीचे 0, यहां पर 4, 2, 1, इन के नीचे 1 आजएगा और इ बाइनरी में convert हो चुका है यानि 7C4F hexadecimal का यह number binary में लिखा जाएगा 0111001001001001111 के तौर पे आपने देखा कि हमने कितनी असानी से hexadecimal number system को binary number system में convert कर लिया है now we are going to discuss कि how can we convert hexadecimal number system into octal number system अगर आपको याद हो मैंने octal number system को जब आपको hexadecimal number system में convert करना चिखाया था अपने एक वीडियो लेक्चर में तो उसमें मैंने ये बात की थी कि हम पराहरास्प octal number system को hexadecimal में convert नहीं करते हम पहले octal number system को binary में convert कर रहे थे और जो binary का equivalent result आ रहा system into octal number system then you have to convert hexadecimal number system into binary then binary number will convert into octal number system तो ultimately hexadecimal number system octal number system में convert हो जाएगा देखते हैं कैसे होगा ये काम नंबर है 9BA हमने तमाम डिजिट्स को थोड़े थोड़े गैप से लिख लिया है A और B इनको replace किया जाएगा इनके respective digits के साथ इने A की जगा पर 10 आ जाएगा और B की जगा पर 11 हर digit के नीचे 1, 2, 4, 8 लिखा जाएगा क्योंकि अभी हम hexadecimal को binary में convert कर रहे है तो 10 के नीचे 1, 2, 4, 8 11 के नीचे 1, 2, 4, 8 और 9 के नीचे भी 1, 2, 4, 8 अब 10 को opt-end करने के लिए मैं 8 और 2 को add करूँगा, 4 और 1 को add नहीं किया जाएगा, इसलिए उनके नीचे 0 और 8 और 2 के नीचे 1 11 opt-end करने के लिए 8, 4 और 1 को add किया जाएगा, sorry, 8, 2, 1 को add किया जाएगा, तो 8, 2 और 1 के नीचे 1 आ जाएगा और 4 के नीचे 0, 9 opt-end करने के लिए 8 और 1 के नीचे 1 होगा, जबकि 4 और 2 के नीचे 0 यह hexadecimal number convert हो चुका है binary में, now what we are going to do, we have to convert this binary number into octal number तो हम कह सकेंगे finally, के hexadecimal वाला number हमारा octal में convert हो चुका है यह है binary equivalent number जो hexadecimal का हमने बनाया है, right, अब आपने इस binary number system को octal number system में convert करना और तरीकर यह है कि आपने 3-3 digits का pair बनाने और pair कहां से बनेंगे right side से start करेंगे, like this, यह हमारे pairs बन चुके हैं, हमेशायद रखेगा कि pair बनाते हुए आपने right side से pair start करने है यहां से 010 का एक pair हो गया, 111 का एक pair हो गया, 011 का एक pair हो गया, और 001 का एक pair बन गया, ठीक अब हमने करना यह है, कि हर एक pair के नीचे digit wise 1, 2, 4 लिखना है, like this, यहनि इस pair के नीचे 1, 2, 4 आ गया, यहनि इस pair में 3 digits से 010, तो right side से start किया, 0 के नीचे 1, 1 के नीचे 2, और इस 0 के नीचे 4, again इस pair में, 111 में, सबसे पहले 1 के नीचे 1 आएगा, इस 1 के नीचे 2, इस 1 के इस 1 के नीचे 2, और इस 1 के नीचे 4, and so on, अब जो 0 जो है, यहनि हमारे जो binary number बना था, इस binary number जो 0 है, उनको आपने cross कर देना है, like this, pair wise calculation करेंगे, आप 1 के नीचे नीचे जो number है, जो 1 के नीचे pair में, देखेंगे, 1 के नीचे नीचे जो number है, उनको add कर लेंगे, अब 1 के नीचे यहाँ पर 4 है, बाकी कोई और नमबर हमारे पास नहीं है, तो यह 4 आधरे नेदे रहेगा, यहाँ देखिए, कि यह 1 और यह 1 इसके नीचे नंबर को उनकों है 4 और 2 तो इंस 4 और 2 को आप add कर लीजिए जवाब 6 आएगा यानि यहां पर 6 आजाएगा इसके नीचे 7 आजाएगा इसके नीचे 2 आजाएगा तो 4672 इसका मतब यह हुआ कि hexadecimal का 9BA octal में 4672 के तोर पर लिखा जाता है right इसकी एक और एक्जामपल करके देखते हैं C5E9 यह hexadecimal का नंबर है और we have to convert this number into octal सबसे पहले hexadecimal के नंबर को हम convert करेंगे binary में तो हमने binary में convert करने के लिए इन तमाम digits को थोड़ से gap से लिख लिख लिए है C और E चुके alphabets हैं इनकी जगा पर हम इनके respective digits लिखेंगे C की जगा पर 12 आ जाएगा और E की जगा पर 14 अब हम हर digit के नीचे 1,2,4,8 लिखेंगे right अब मैं यह देखूंगा कि इस 1,2,4,8 के उपर जो हमारे पास नंबर है 9 उसको opt-end करने के लिए मुझे कौन-कौन से numbers को add करना पड़ रहा है तो 8 और 1 को add करूंगा 9 आ जाएगा तो जिन numbers को मैं plus कर रहा हूं उनके नीचे 1, जिनको मैं add नहीं कर रहा हूं प्लस नहीं कर रहा हूं उनके नीचे 0 similarly 14 के लिए 8, 4 और 2 को add किया जाएगा तो इन तीन और digits के नीचे 1 आ गया और 1 को हम चुके use नहीं करने है उसके नीचे 0 5 के लिए 4 और 1 के नीचे 1 आ जाएगा 8 और 2 के नीचे 0 और 12 के लिए 8 और 4 के नीचे 1 आ जाएगा 2 और 1 के नीचे 0 यह हमारे पास hexadecimal number binary में convert हो चुका है now what we are going to do we have to design pairs of 3 digits तो वो 3 digits हमने right side से लेने है 100, 101, 01, 01, 01, 01, 01, 01, 01, 01 और 1 ठीक यह हमारे पास pair हो गए अब आपने क्या करना है के हर pair के नीचे 1 to 4 लिखना है digit wise 0 वाले digits को आपने cross कर देना है हर pair के साथ से आपने number calculate करने है यहाँ पर 1 के नीचे 1 है 1 रहेगा यहाँ 1 के नीचे 4 है 4 रहेगा यहाँ 1 के नीचे 2 है 2 रहेगा यहाँ पर triple 1 जो यहाँ पर मौझूद है इनके नीचे 4 है 2 है 1 है इनको add कर लेंगे 4 प्लस 2 प्लस 1 7 हो जाएगा यहाँ पर 1 और 1 है इनके नीचे 4 और 1 है तो इन 4 और 1 को add कर लेंगे 5 हो जाएगा यहाँ पर 1 रहेगा तो आप देख सकते हैं 142751 यानि hexadecimal का C5E9 octal में 142751 के तोर पर लिखा जाता है तो आपने देखा कि हमने कितनी असानी से hexadecimal number को convert किया है octal number system में उसके बाद अब हम देखेंगे कि hexadecimal number को decimal number system में किस तरह से convert किया जा सकता है right here is the example यह है हमारे पास एक number hexadecimal का 897 इसको हमें convert करना है decimal number में इसका तरीकर यह होगा कि आपने हर digit को 16 से multiply करना है 8 को 16 से multiply किया plus की sign दी 9 को 16 से multiply किया plus की sign दी और 7 को multiply किया 16 से plus की sign दे दी यहाँ पर आकर आपको हर 16 के उपर power assign करनी है power assign करना शुरू करेंगे आप right side से left की तरफ move होंगे right से left की तरफ जाते हुए power sign होंगी यानि इस 16 पे power sign होगी सबसे पहले और power शुरू होगी हमेशा 0 से उसके बाद 1 उसके बाद 2 देखिए इस तरीनों से power सा गई अब जब हम solve करेंगे तो यहाँ देखें कि 8 तो एतरी तो रहेगा multiplication की sign वो ही है plus की sign 7 multiplication और 16 power 0 is equal to 1 I have already told you in my previous lectures कि किसी भी number के उपर किसी भी number के उपर अगर power 0 होगी वो 1 के equal माना जाएगा तो यहाँ 16 के उपर power 0 है that is equal to 1 अब आप इसको मजीद solve करेंगे यानि जो भी numbers multiply हो रहे हैं उनको multiply करके रखें 256 multiply by 8 that is equal to 2048 plus की sign as it is 16 multiply by 9 is equal to 144 यह plus की sign यहाँ पर 7 into 1 is equal to 7 इनको आप आप से plus कर लिजे that will become 2199 इसका मतलब यह हुआ कि hexadecimal का 897 decimal के 2199 के equal है अब हम इसकी एक और example करके देखते हैं यह है number d6 double f hexadecimal का number है और we have to convert this number into decimal number system what we are going to do we have to write down the equivalent numbers of these digits like d2 जगा पर 13 आगिया 13 multiply by 16 6 multiply by 16 f is equal to 15 15 multiply by 16 और again this f 15 multiply by 16 यानि हमने alphabets को उनके respective digits से replace कर दिया है और हर digit को 16 से multiply के और plus की sign देते गए right उसके बाद हम power assign करेंगे किसको 16 को power शुरू कहां से होंगी 0 से और हमें power देनी कहां से right से left move होंगे right side से power assign करते वे जाएंगे left की तरफ तो आप देख सकते हैं कि जो सबसे right side पर हमारे पास 16 है उसके उपर power 0 है उसके बाद 1 फिर 2 और फिर 3 13 into 16 cube 16 cube किसके equal होता है 4096 के equal 16 का square 256 के equal 16 power 1 is equal to 16 and 16 power 0 is equal to 1 अब हम इसको मजीद solve करते हैं 4096 multiply by 13 that is equal to 253,248 plus 256 multiply by 6 is equal to 1536 plus किसान as it is 16 multiply by 15 is equal to 240 and 15 multiply by 1 is equal to 15 इन सब को add करेंगे that will become 55,039 which means के hexadecimal का D6FF equivalent है decimal में 55,039 के ये हो गया hexadecimal की conversion decimal number system में अमीद है कि आपको समझ में आया होगा कि हम किसी भी decimal number system से belong करने वाले number को किसी और number system में कैसे convert कर सकते हैं अगर आपके जहन में अभी भी कोई question हो कोई क्यूरी हो कोई अगर आपके जहन में कोई feedback है कोई suggestion है और आप उससे मुझे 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 नचाहते हैं inform करना चाहते हैं तो आप मेरे email address में मुझे email कर सकते हैं साथ साथ आप इस वीडियो के comment section में भी comment करके मुझे बता सकते हैं तो यह थे हमारे video lectures number system समतालिक अब यह number system का जो chapter है यह complete हो चुका है अगर कोई भी सवाल आपके वहें में हो तो आप without any date hesitation मुझे सिक कर सकते हैं अपना बहुत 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 चाल रखिए का thank you allah hafiz